Hello दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Exercise 6.2 के क्वेश्चन नंबर 13 से लेकर के 19 तक के क्वेश्चन। ओके, तो आज की क्लास को सभी लोग ध्यान से देखेंगे क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बहुत सारे दिक्कत देते हैं, बहुत सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है, तो उन सभी क्वेश्चंस को हम लोग आसानी से देखने वाले हैं। ठीक है, तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, आप यहाँ पर पढ़ते हैं इंटरमीडिएट की मैथ और फिजिक्स दोनों ही बहुत ही अच्छे तरीके से। तो मैं कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए, जिससे आपको आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और आप अच्छे से यहाँ पर पढ़ाई कर पाएंगे। ठीक है, और वीडियो अगर पसंद आता है तो इसे लाइक करिएगा और शेयर करना ना भूलें। ओके, तो चलो आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। हमें क्वेश्चन नंबर 13 सबसे पहले लेना है क्योंकि ऑलरेडी हम लोग डिस्कस कर चुके हैं क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के 12 तक के क्वेश्चन पिछली वाली क्लासेस में। ठीक है, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 दिया गया है, निम्नलिखित अंतरालों में से किस अंतराल में एक फंक्शन दिया गया है f x equal x की पावर 100 प्लस साइन x minus 1 द्वारा प्रदत्त फलन f ह्रासमान है। हमें बताना है कि किस अंतराल पर यह ह्रासमान है, ये फलन का मान दिया गया है और ह्रासमान किस अंतराल पर होगा ये बताना है। यहाँ पर 3-4 अंतराल नीचे दिए गए हैं ए बी सी करके। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ए एक अंतराल दिया गया है 0 से 1 एक अंतराल दिया है, दूसरा अंतराल दिया गया है पाई बाई 2 से पाई, और तीसरा अंतराल जो दिया गया है वो है पाई बाई 2 से 0 से पाई बाई 2। ओके, 0 से पाई बाई 2 और डी वाला ऑप्शन दिया गया है, इनमें से कोई नहीं। हमें ये बताना है कि ये जो फंक्शन है इन तीनों अंतरालों में से किस पर ह्रासमान है, ये हमको बताना है। ठीक है, तो चलो चेक करते हैं ह्रासमान हो या फिर वर्धमान हो। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, तो सबसे पहले हमें अवकलन करना पड़ता है और सबसे पहले हम करते हैं अवकलन। तो f dash x का अवकलन जो होगा, f x का अवकलन f dash x is equal to x की पावर 100 का अवकलन क्या हो जाएगा, तो आपको पता है x की पावर n का अवकलन होता है n x n minus 1। इसी प्रकार 100 की घात है अगर तो 100 नीचे आएगा और x की घात में एक कम हो जाता है 99 बचेगा। ठीक है, प्लस यहाँ पर sin x का अवकलन क्या होगा, तो sin x का अवकलन सबको पता है, आपको भी पता होना चाहिए, sin x का होता है cos x और -1 का अवकलन हो जाएगा 0, ये आपको पता ही होगा। अब देखिएगा, हमें पता है कि अगर कोई फंक्शन ह्रासमान होता है तो कब होता है, जब उसका f dash x मतलब जो अवकलन होता है वह ऋणात्मक आता है। अगर यह अवकलन ऋणात्मक आता है तो वह ह्रासमान होता है, अगर अवकलन धनात्मक आता है मतलब f dash x धनात्मक आता है तो यह वर्धमान होता है। तो अब देखिएगा f dash x का मान निकाला गया है, हमने निकाल लिया है। अब ये धनात्मक है या ऋणात्मक है ये हमें पता करना है। और अंतरालों की बात करते हैं तो पहले अंतराल पर चेक करते हैं कि यह धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। तो अंतराल पहले की बात करते हैं 0, 1 पर। ओके, 0, 1 की अगर बात करें तो f dash x कैसा होगा, ऋणात्मक होगा या धनात्मक होगा। तो हमें पता चलेगा कि ये वाला यहाँ पर 0 और 1 के बीच की कोई भी संख्या रख लो, 0 और 1 के बीच की कोई भी संख्या 0.1, 0.2, 0.3, 0.5 कोई भी रख लो, होगी तो पॉजिटिव ही। और जब पॉजिटिव की घात 99 करोगे तो निगेटिव थोड़ी आ जाएगा, रहेगा तो पॉजिटिव ही, मतलब ये वाला पद रहेगा पॉजिटिव। और अगर ये पद पॉजिटिव रहेगा तो बच्चा ये वाला पद रहा पॉजिटिव, और पॉजिटिव में तुम्हें ऐड करना है, क्या ऐड करना है, cos x। Cos x मतलब x की जगह पर यहां पर भी 0 से 1 के बीच की कोई भी वैल्यू रख लो, 0.1, 0.2, 0.3, तब भी यह पॉजिटिव ही रहेगा, अर्थात दोनों पॉजिटिव होंगे, ये भी पॉजिटिव है ये भी पॉजिटिव है, तो इसका टोटल जो सम होगा वो भी पॉजिटिव ही होगा। अर्थात f dash x जो होगा वह कैसा होगा, धनात्मक होगा। और अगर यह धनात्मक है तो हम कह सकते हैं कि यह फलन क्या होगा, इस अंतराल पर वर्धमान होगा, ह्रासमान नहीं होगा। हमें चेक क्या करना है कि किस पर ह्रासमान है, ये हमें ज्ञात करना है। तो इस पे हमें पता चला कि यह फलन x belongs to 0, 1 पर क्या है, वर्धमान है, वर्धमान है। ठीक है, पहली बात तो चल गई हमें पता। अब दूसरा वाला पॉइंट देखते हैं, क्या b वाला जो अंतराल दिया गया है π/2 से लेकर के पाई, क्या इस पर तो ह्रासमान नहीं है? चेक कर लेते हैं जरा। तो इस पर ह्रासमान चेक करने के लिए f dash x करिएगा जरा। ठीक है, अब यहाँ पर हम x की जगह पर π/2 से पाई के बीच की कोई भी वैल्यू रख दें, π/2 रखें या पाई रखें या इनके बीच की कोई भी वैल्यू रख दें, π/3, pi by मतलब 3 π/4 वगैरह कुछ भी रख दें। ठीक है, तो ये जो वैल्यू होंगी यहाँ पर जो अंतर दिखा रही होंगी, हम कह सकते हैं π/2 और पाई का मतलब यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 90 और 180 के बीच की बात कर रहे हैं। तो 90 और 180 के बीच में कोई भी वैल्यू रख दीजिए आप, 100 रख दो, 110 रख दो, 120 रख दो, 140 रख दो, कुछ भी रख दो। ठीक है, तो यहाँ पर निगेटिव तो नहीं आने वाला है, नेगेटिव नहीं आएगा। ठीक है, और यहाँ पर जब नेगेटिव नहीं आएगा तो ये पॉजिटिव रहने वाला है। पॉजिटिव में यहाँ पर कास जो है, कास π/2 और पाई के बीच की हम बात कर रहे हैं।
सुनिएगा, मैंने क्या कहा है कि cos pi by 2 और पाई के बीच की बात करें तो cos pi by 2 और पाई जो है मतलब 90 से 180 के बीच का जो अंतराल होता है उसे हम बोलते हैं द्वितीय चतुर्थांश। द्वितीय चतुर्थांश में आता है ना 90 से 180 अंश तक के कोण, तो ये द्वितीय चतुर्थांश में cos काहे का होता है, तो हमें पता चला कि cos होता है माइनस का। काहे का होता है? द्वितीय चतुर्थांश में cos होता है माइनस का, मतलब ये हुआ माइनस का, ये हुआ प्लस का। अब दोनों इसमें प्लस है माइनस है, तो इसका रिजल्टेंट क्या आएगा, इन दोनों को घटाने के बाद में क्या आंसर मिलने वाला है, तो हमेशा पॉजिटिव मिलेगा। क्यों मिलेगा? क्योंकि हमें पता है कि cos का अधिक से अधिक अगर माइनस का होगा भी मान तो अधिक से अधिक एक माइनस का हो सकता है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि sin x और cos x के अधिकतम मान एक होते हैं और न्यूनतम मान -1 होता है, तो -1 से तो कम नहीं हो सकता, ये -2 -3 ऐसा तो हो नहीं सकता। जो भाई ये -1 हो गया, मान लिया ये -1 हो गया, और यहां पर x का वैल्यू हम जब रखेंगे, मान लिया 3 पाई बाई 4, 3 पाई बाई 4 रखा, 3 पाई बाई 4 का मतलब होता है 135 अंश। ओके, तो जब मैंने 135 अंश मतलब इनके बीच का एंगल होगा, तो यहां पर हम जब 135 रखेंगे, सॉरी 100 इंटू में 3 पाई बाई 4 की घात 99 रखेंगे, तो ये 100 और 3 पाई बाई 4, पाई बाई 4 का मतलब 22/7 रख देंगे, उसके बाद में इसकी घात 99 करेंगे और फिर 100 से गुणा करेंगे, तो ये वाला वैल्यू बहुत बड़ा आएगा। इस बहुत बड़े वैल्यू से अगर हम एक घटा भी देंगे तो क्या वो माइनस की संख्या बच जाएगी? नहीं ना, मतलब ये वाला वैल्यू बहुत ही बड़ा है और एक जो होगा बहुत ही छोटा होगा। कास का अधिकतम माइनस का ऋणात्मक मान -1 हो सकता है और तो हो नहीं सकता कोई, ठीक है। तो इतने बड़े वैल्यू से 100 से हम अगर केवल इसको ना भी ध्यान दें, केवल 100 देखें, तो 100 से जब एक घटेगा तो क्या हो जाएगा, 99 आ जाएगा बच्चा। इसका मतलब क्या हुआ कि 99 कोई ऋणात्मक संख्या थोड़ी होती है, ठीक है। तो अर्थात हम कह सकते हैं कि इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो पॉजिटिव ही आएगा, और अगर यह पॉजिटिव आएगा तो इसका मतलब है f dash x जो होगा वह पॉजिटिव है, अतः यह धनात्मक है। क्या है? धनात्मक है। और अगर धनात्मक है तो यह फलन x belongs to pi by 2 से पाई बाई पाई पर भी क्या होगा, वर्धमान होगा, ठीक है। तो लिख देंगे यह फलन x belongs to pi by 2 से पाई पर भी क्या है, वर्धमान है। भाई ह्रासमान हमें चेक करना था कहां पर है, किस पर है, तो अभी हमें ह्रासमान कहीं पर नहीं मिला है। अब सी वाला पॉइंट और बचा है, इस पर चेक कर लेते हैं, अगर इस पर भी नहीं है तो हम डी ऑप्शन दे देंगे, इनमें से कोई नहीं। ओके, तो यहां पर हमें सी वाला ऑप्शन चेक कर लेना है, कौन सा बिंदु है, 0 से पाई बाई 2।
ठीक है, 0 से पाई बाई 2 लेते हैं तो यहाँ पर हम देखते हैं f dash x जो होगा 0 से पाई बाई 2 पर यह धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा। तो सिंपल सी बात है, 100 100 लिखा 100 लिखा और x की जगह पर पाई 0 से पाई बाई 2 का कोई भी वैल्यू ले लो, पाई बाई 3 ले लो, पाई बाई 4 ले लो, कुछ भी ले लो। हम यहाँ पर पाई बाई 4 ले लेते हैं अगर मान लिया सोचने के लिए, ठीक है, और इसकी घात 99 करते हैं। और उसके बाद में cos x, cos x क्या है ये भैया ये बताओ, 0 से पाई बाई 2 प्रथम चतुर्थांश होता है, प्रथम चतुर्थांश में cos हो, साइन हो, टेन हो, काट हो, कोई भी हो, प्लस का ही होता है। तो ये तो प्लस का होने वाला है और ये भी प्लस का रहेगा। अगर प्लस का ही है तो इसका मतलब इसका रिजल्टेंट आने वाला है पॉजिटिव। ओके, ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, तो इसका रिजल्टेंट भी पॉजिटिव है। तो इसको यहाँ पर लिखने की जरूरत नहीं होती है, आप यहाँ पर दिखा देना ये पॉजिटिव, ओके, और ये भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव पॉजिटिव प्लस हो जाएगा पॉजिटिव। और अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब है यहाँ पर भी वर्धमान है। क्या है? वर्धमान है, मतलब 0, पाई बाई 2 पर भी यह फलन वर्धमान है। तो इस बिंदु पर भी फलन वर्धमान था, इस अंतराल पर भी वर्धमान है और इस अंतराल पर भी वर्धमान है। तीन ही ऑप्शन दिए थे और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो हमें आंसर क्या देना है, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसने पूछा था कि किस अंतराल पे यह ह्रासमान होगा, तो हमें कोई भी ऐसा अंतराल इन तीनों में से नहीं मिला जिस पर यह ह्रासमान होगा। ओके, तो बात क्लियर है मेरे ख्याल से, बहुत ही ईजी है, आसानी से कर सकते हैं, केवल क्वेश्चन को पढ़िए, समझिए और करिए। ठीक है, तो ये क्वेश्चन नंबर 13 हम लोगों का होता है कंप्लीट। और अब हम लोग चलेंगे अगले क्वेश्चन पर अपने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर कौन सा, 14। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 14 में दिया गया है कि 14, क्वेश्चन नंबर 14 दिया गया है, ए का वह न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए, ए का वह न्यूनतम मान ज्ञात करिए, मतलब ए का मान ज्ञात करना है जिसके लिए अंतराल, एक अंतराल दिया गया है, अंतराल दिया गया है 1 से 2। ओके, 1 से 2 में fx बराबर एक फंक्शन दिया गया है, fx बराबर x square plus ax plus 1 से प्रदत्त फलन वर्धमान है। मतलब आपको इस अंतराल के भीतर ऐसे बिंदु ज्ञात करने हैं, ऐसे x के मान ज्ञात करने हैं, a का मान ज्ञात करना है कि जिस पर यह फंक्शन वर्धमान होना चाहिए। ठीक है, तो चलो देखते हैं हम इसको कैसे ज्ञात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले इसका करते हैं अवकलन, f dash x बराबर में हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस, सॉरी अवकलन करेंगे एक्स स्क्वायर का 2x plus ax का a हो जाएगा और प्लस 1 का 0 हो जाएगा। हमें क्या करना है, इसके इक्वल में हमें क्या करना है, 0 मान लेना होता है। तो 2x plus a बराबर में 0, अर्थात यहाँ पर तो करते हैं 2x बराबर में क्या हो जाएगा, 2x बराबर में माइनस ए, या फिर a बराबर में माइनस 2x लिख सकते हैं। A का मान क्या होना चाहिए, माइनस 2x। अब यहाँ पर क्वेश्चन में आप पढ़िएगा जरा, क्वेश्चन में कहा गया है कि a का वह न्यूनतम मान ज्ञात कीजिए, मतलब a का छोटे से छोटा मान जो हो सकता है आपको ज्ञात करना है। अगर a का न्यूनतम मान हमें ज्ञात करना है तो x का न्यूनतम मान यहाँ पर रख दीजिए। x का यहाँ पर न्यूनतम मान क्या है, तो हमें पता है x का न्यूनतम मान 1 और 2 के बीच में सारी संख्याएं हैं। x के मान में क्या है, 1 और 2 के बीच की सभी संख्याएं हैं। तो 1 और 2 के बीच की अगर सभी संख्याएं तो सबसे छोटी संख्या कौन सी होगी x के मान की, 1 होगी। तो हम यहाँ पर x की जगह पे क्या रखने वाले हैं, 1। तो लिखते हैं a बराबर -2 इंटू 1। अगर न्यूनतम मान कहा है a का ज्ञात कीजिए, तो यहाँ पर x का न्यूनतम मान 1 ले लिया और यहाँ पर रख दिया, तो a बराबर में क्या आया, माइनस का 2 आया, और यही हमारा आंसर है। ओके, तो a का हमने न्यूनतम मान ज्ञात कर लिया है, जिस पर यह फलन क्या होगा, हम कह सकते हैं वर्धमान होगा। तो यह न्यूनतम मान a का निकल के आ गया है माइनस का 2। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर 14। बहुत ही इजी था, कठिन कोई बात वाली कुछ भी नहीं था इसमें। ठीक है, आसानी से आप कर पा रहे होंगे। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर अपने 15 पर। ओके, क्वेश्चन नंबर 15 में दिया गया है कि मान लीजिए -1 और 1, ठीक है, -1 और 1 से असंयुक्त अंतराल, इससे बताया है से असंयुक्त, संयुक्त, असंयुक्त अंतराल का मतलब होता है कि इन अंतरालों को छोड़ करके -1 और 1 के बीच की और इनको छोड़ करके और सभी अंतरालों की बात की जा रही है, क्योंकि असंयुक्त का मतलब है कि इनको छोड़ करके। ओके, तो इन अंतरालों को छोड़ करके एक अंतराल सिद्ध कीजिए कि एक फंक्शन जो fx है वो x plus 1 अपान x है से प्रदत्त फलन वर्धमान है। मतलब ये फलन, इस फलन को आपको वर्धमान सिद्ध करना है, लेकिन किस अंतराल पर, तो बताया है इनसे असंयुक्त अंतराल होना चाहिए, अर्थात इन अंतरालों को छोड़ करके और कोई भी अंतराल हो उन सभी पर यह फंक्शन वर्धमान होना चाहिए, ये आपको सिद्ध करना है। ठीक है, तो चलो देखते हैं, सिद्ध करते हैं। तो इनको छोड़ करके और अंतराल क्या होंगे, तो सिंपल सी बात है, आप लोग संख्या रेखा जानते ही होंगे। यहाँ पर 0 है, यहाँ पर प्लस का 1 होता है, इधर माइनस का 1 होता है, इधर माइनस का 2, माइनस का 3, माइनस का 4, माइनस का इन्फिनाइट तक होता है, इधर प्लस का 2, प्लस का 3, प्लस का 4, यहाँ पर प्लस का इन्फिनाइट तक होता है। तो इन अंतरालों को बताया है छोड़ करके, -1 और 1 के बीच अंतरालों को छोड़ करके इधर वाली सारी संख्याएं, इधर वाली सारी संख्याएं, मतलब -1 से लेकर के, या फिर हम कह सकते हैं माइनस इन्फिनाइट से लेकर के -1 तक की कोई भी संख्या हो, या फिर या फिर 1 से लेकर के प्लस के इन्फिनाइट तक की कोई भी संख्या हो, इधर वाली संख्या या फिर इधर वाली संख्याओं की बात की जा रही है, इनको छोड़ करके, इनके बीच की संख्याओं को छोड़ करके, ठीक है। तो इसका मतलब ये है, अब हमें क्या सिद्ध करना है कि यह वर्धमान है, तो करते हैं जरा अवकलन। एफ डैश एक्स बराबर एक्स का 1 हो गया, 1 अपान एक्स का आपको पता होगा 1 अपान एक्स स्क्वायर होता है, अगर नहीं पता है तो आप कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली तो बात है नहीं। एफ डैश एक्स बराबर में आया है 1 माइनस 1 अपान एक्स स्क्वायर। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, तो सिंपल सा एक काम है, f dash x is equal to 1 minus यहाँ पर 1 अपान एक्स का होल स्क्वायर, ऐसे भी तो लिखा जा सकता है। अब x का मान आप कुछ भी रख लीजिए, लेकिन इनसे असंयुक्त होना चाहिए। असंयुक्त होने का मतलब है x का मान इनमें से कोई भी होना चाहिए, माइनस का 2 हो, माइनस का 3 हो, माइनस का 4 हो, या प्लस का 2 हो, प्लस का 3 हो, प्लस का 4 हो, इनके बीच में कोई नहीं होना चाहिए। माइनस 1 और 1 को छोड़ करके, इनके बीच वाली संख्याओं को छोड़ करके और सभी बिंदु लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पर -2, -3, -4 या फिर +2, +2, +3, +4 ले, कुछ भी ले, x की जगह पर रखें, तो इसका जब होल स्क्वायर जब हम करेंगे तो माइनस का हो या प्लस का हो, वो हमेशा प्लस का ही हो जाना है। जैसे हम यहाँ पर आपको एक करके दिखा दें, कोई भी संख्या मान लिया -2 ले लिया, तो -2 लेंगे तो 1 माइनस और 1 बटे -2 का स्क्वायर होगा, तो ये बन जाएगा 1 माइनस 1 बटे 4। अब 4 से 4 घटाएंगे, 1 से 1/4 घटाएंगे तो 3/4 बच जाएगा। तो ये कैसा बचा, पॉजिटिव बचेगा, मतलब धनात्मक संख्या बचेगी। ऐसे ही कोई भी वैल्यू रख लीजिए, यहाँ पर 9 रख लो, 10 रख लो, 1000 रख लो, 50,000 रख लो, कुछ भी रख लो भाई, तो हमेशा ही हमेशा ये 64 होगा, 64 1 जा 64 से 1 गया तो माइनस का 63/64 ऐसे आ जाएगा, लेकिन निगेटिव नहीं आएगा। चाहे जितनी छोटी संख्या आ जाए, चाहे जितनी बड़ी संख्या आ जाए, लेकिन माइनस की तो नहीं आने वाली है। तो इसका मतलब है ये वाला जो फंक्शन है, ये वाला जो एफ डैश एक्स है, ये x belongs to उन पर, मतलब माइनस इन्फिनाइट से -1 पर और 1 से लेकर के इन्फिनाइट पर, मतलब इससे असंयुक्त कोई भी संख्या पर क्या है, धनात्मक होगा, धनात्मक होगा। और अगर धनात्मक होगा तो इसका मतलब है कि फलन कैसा है, अतः फलन जो हमारा fx है वह क्या होगा, वर्धमान है, वर्धमान है। ओके, ये बात आपको क्लियर हो गई और यही आपको सिद्ध करवा रहा है कि यह फलन वर्धमान है, इससे असंयुक्त अगर है ये सिद्ध कीजिए, तो हम लोगों ने इसको सिद्ध कर दिया है, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही आसानी से ऐसे धीरे धीरे आप लोग पढ़ेंगे, रियलाइज़ करिए, धीरे धीरे आप लोग पढ़े, प्यार से पढ़िए, बहुत ही अच्छे से समझ में आने वाला है। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ जो भी आपके साथ पढ़ते हैं उनको भी शेयर करिएगा, उनको भी बताइएगा हमारे चैनल के बारे में, वो भी आएँ और यहाँ से सीख सकें वो अच्छी तरीके से, सरल तरीके से, एक ढंग से, बहुत ही सरल ढंग से मैथ को भी और फिजिक्स को भी, ठीक है। तो चलो देखते हैं f x टू दिया है log sin x, ठीक है, सिद्ध करना है कि ये फलन fx बराबर log sin x 0, pi by 2 पर वर्धमान है। हमें सिद्ध करना है कि ये जो फलन है ये 0, पाई बाई 2 पर कैसा है, वर्धमान है। ओके, ये वर्धमान है। और दूसरा अंतराल दिया गया है पाई बाई 2, पाई पर यह ह्रासमान है, ये भी सिद्ध करना है, ह्रासमान है। तो चलो ये दोनों बातें सिद्ध करते हैं हम लोग कि ये 0, पाई बाई 2 पर तो ये वर्धमान होगा और पाई बाई 2 से लेकर के पाई पर यह ह्रासमान होगा, ये हमको सिद्ध करना है। इसको सिद्ध करने के लिए सबसे पहले तो हमें अवकलन ही करना है, तो करते हैं f dash x is equal to log x का क्या होता है 1 अपान एक्स, तो log sin x का क्या होगा 1 अपान साइन एक्स। लेकिन हमने कहा था जो x की जगह लेता है उसका दोबारा होता है, तो sin x ने x की जगह लिए तो sin x का दोबारा cos x हो जाएगा। ओके, cos x हो जाएगा। तो ये फंक्शन बन गया f dash x बराबर cos x बटे sin x होता है बच्चा cot x। क्या होता है, cot x होता है। तो f dash x बराबर आ गया है cot x। अगर ये f dash x हमारा पॉजिटिव होगा तो ये वर्धमान होगा, नेगेटिव होगा तो ह्रासमान होगा। तो सबसे पहले इस अंतराल की बात करते हैं 0, पाई बाई 2 पर f dash x कैसा होगा, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, ये आप बताइएगा। तो सिंपल सी बात है भाई कि 0 से पाई बाई 2 का मतलब होता है प्रथम चतुर्थांश, प्रथम चतुर्थांश 0 से पाई बाई 2 मतलब 0 से 90 प्रथम चतुर्थांश, और प्रथम चतुर्थांश में सभी त्रिकोणमितीय अनुपात sine, cos, tan, cot, cosec जो भी होता है सेक, ठीक है, सारे के सारे पॉजिटिव होते हैं। तो प्रथम चतुर्थांश की जब बात चल रही है तो कॉट भी पॉजिटिव ही होगा, और अगर पॉजिटिव है तो इसका मतलब है इस पर यह वर्धमान होगा। अतः लिख देंगे, अतः फलन जो है, फलन 0, पाई बाई 2 पर वर्धमान है। ओके, वर्धमान है। तो ये तो हमने प्रूव कर दिया पहली बात, ठीक है। अब दूसरे वाले पॉइंट को सिद्ध करिए कि 0 पाई बाई 2, पाई पर f dash x कैसा होगा, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। तो सिंपल सी बात है, पाई बाई 2 और पाई किस चतुर्थांश में होता है, तो ये होता है द्वितीय चतुर्थांश। द्वितीय चतुर्थांश में साइन और कॉसेक प्लस का होता है, आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, अगर साइन और कॉसेक प्लस का होता है और सभी नेगेटिव होते हैं, माइनस का होता है, तो ये तो है कॉट, और कॉट तो नेगेटिव होगा ही, मतलब पाई बाई 2 से पाई पर मतलब द्वितीय चतुर्थांश में कॉट एक्स नेगेटिव होता है, और अगर यह नेगेटिव होता है तो इसका मतलब है यह फलन पाई बाई 2, पाई पर क्या होगा, ह्रासमान होगा। ठीक है, तो ये हमने सिद्ध कर दिया है कि ये ह्रासमान होगा। क्यों होगा? क्योंकि f dash x negative आ रहा है और यह पॉजिटिव आ रहा था, इसलिए यह वर्धमान होगा इस वाले अंतराल पर। ठीक है, तो बहुत ही आसानी से क्वेश्चन नंबर 16 भी आपको समझ में आया होगा। कुछ नहीं है, पीछे अगर आपने हाई स्कूल की मैथ सही से पढ़ी है, फिर फर्स्ट ईयर में आपने सही से थोड़ा बहुत दिमाग लगाया है, तो आप इंटर की बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। और अगर आपने हाई स्कूल फर्स्ट ईयर में नहीं पढ़ा है, डायरेक्टली इंटर में पढ़ रहे हैं, तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी ही, कोई दिक्कत नहीं है, फिर भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी जितना मैं कहता हूँ, लेकिन उतना तो करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो आप करते रहिए, प्रैक्टिस करिए, क्योंकि मैथ जो है प्रैक्टिस का ही सब्जेक्ट है। अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते तो फिर मैथ आपको नहीं समझ में आएगी। ठीक है, तो चलो आगे देखते हैं क्या दिया गया है। दिया गया है f x is equal to log cos x। अब हमें सिद्ध करना है कि 0 से पाई बाई 2 में वर्धमान है। ये जो फंक्शन दिया गया है 0 से पाई बाई 2 पर यह वर्धमान है, ये हमको सिद्ध करना है। आगे ये और चीज सिद्ध करना है कि जो 3 पाई बाई 2, 3 पाई बाई 2 से लेकर के 2 पाई पर यह ह्रासमान है, ह्रासमान है। ओके, ये भी हमें ही सिद्ध करना है। तो चलो देखते हैं, सिद्ध करते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कैसे सिद्ध करेंगे? सिद्ध करने के लिए तरीका है हमारे पास, एफ डैश एक्स निकालना ही है। तो एफ डैश एक्स निकालते हैं। सबसे पहले log cos x का क्या हो जाएगा, तो log x का 1 अपान x, log cos x का 1 अपान cos x। और cos x का क्या होता है, तो cos x का होता है माइनस साइन x। क्या होता है? माइनस साइन x। तो इसको ऐसे कर दिया और ये हो गया माइनस साइन एक्स। ओके, इतना हो गया। F dash x is equal to हो गया 1 अपान cos x और माइनस का साइन x। तो मॉडुलस में रखेंगे, लेकिन जब मॉडुलस हटेगा तो क्या आ जाएगा भाई, मॉडुलस हटता है तो प्लस का आ जाएगा साइन x ये, क्योंकि मॉडुलस से जब कोई भी वैल्यू बाहर निकलता है तो वो पॉजिटिव ही आता है हमेशा। ठीक है, तो ये पॉजिटिव आएगा, अपान में cos x ये भी पॉजिटिव, अर्थात f dash x is equal to क्या हो जाएगा भाई, साइन बटे कॉस tan x हो जाएगा। क्या हो गया, tan x हो गया। अब tan x हो गया। अब आपको ध्यान से देखना है कि tan x positive है या निगेटिव है, ये आप पता करिए। जैसा होगा उसी प्रकार से हम वर्धमान ह्रासमान बताएंगे। तो सबसे पहले 0 से पाई बाई 2 पर f dash x कैसा होगा आप बताइए। तो सिंपल सी बात है, प्रथम चतुर्थांश की बात की जा रही है और प्रथम चतुर्थांश में सभी पॉजिटिव होते हैं तो tan भी पॉजिटिव होगा, और अगर यह पॉजिटिव है तो इसका मतलब ये हुआ कि यह फलन 0 से पाई बाई 2 पर क्या होगा, वर्धमान होगा। ओके, वर्धमान है। क्लियर है? पहली बात तो हमारी प्रूव हो चुकी है। अगली बात की अगर बात करें, 3 पाई बाई 2 से 2 पाई पर f dash x क्या होगा, तो f dash x है tan x, तो tan x का मान 3 पाई बाई 2 से 2 पाई तक, मतलब 270, इसका मतलब है 270 से 360, 270 से 360, ये कौन सा चतुर्थांश है हमारा? सिंपल सी बात है, चतुर्थ चतुर्थांश है। अब चतुर्थ चतुर्थांश में पॉजिटिव कौन होता है? कॉस होता है और सेक होता है। यहां पर तो है tan, क्या tan positive होता है चतुर्थ में? तो आंसर मिलना चाहिए नहीं, इसका मतलब ये निगेटिव होता है। अगर यह निगेटिव होता है तो इसका मतलब है कि यह फलन क्या होगा, अतः 3 पाई बाई 2 से 2 पाई पर यह फलन कैसा होगा, यह फलन ह्रासमान होगा, ह्रासमान होगा। ओके, तो ये भी हमने सिद्ध कर लिया कि ह्रासमान उस अंतराल पर सिद्ध करना था, वो भी हो गया। वर्धमान इस वाले अंतराल पर सिद्ध करना था, वो भी कर दिया। ठीक है, तो बहुत ही इजी है, केवल क्वेश्चन को समझिए किस चतुर्थांश में आता है इसका वैल्यू, और आप लोग समझ जाएंगे। ठीक है, तो चलो अब हम लोग चलेंगे थोड़ा सा अगले वाले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 18, और क्वेश्चन नंबर 18 में क्या बताया गया है? क्वेश्चन में कहा गया है सिद्ध कीजिए कि आर में, आर का मतलब है कोई भी रियल नंबर हो सकता है। रियल नंबर मान लो आपको पता ही है कि कोई भी रियल नंबर मतलब 0 1 2 3 4 5 6 7 8, माइनस का हो या प्लस का हो या फिर अपान वाला हो, दशमलव वाला हो, सभी रियल नंबर के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो सिद्ध कीजिए कि आर में दिया गया फलन मतलब fx जो है, fx, ठीक है, दिया गया है x cube minus 3x square plus 3x minus 100 Vardhaman है। मतलब इसको हमें सिद्ध करना है कि यह फलन x का हम कोई भी मान रख ले लेकिन हर बिंदु पर यह फलन वर्धमान होगा, ये हमको प्रूव करना है। ठीक है, तो इसको प्रूव करते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा कैसे प्रूव करेंगे। हम अवकलन करते हैं, सबसे पहले f dash x जो है ये हो जाएगा 3x square और ये नीचे आएगा अवकलन होगा 3 दूना 6x हो जाएगा, आप जानते ही हैं 3x का 3 हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हम 3 कॉमन ले सकते हैं, तो 3 कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, x square minus का 2x plus 1 बचेगा। अब यहाँ पर जरा अवकलन करेंगे आप तो आपको पता चलेगा कि 3 यहाँ पर अवकलन करते हैं। ठीक है, आप लोग ध्यान से देखिएगा, अवकलन करेंगे, सॉरी अवकलन नहीं, यहाँ पर गुणनखंड करते हैं, बार बार अवकलन निकल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर गुणनखंड करते हैं तो क्या हो जाएगा, x square माइनस का x minus का x plus 1, गुणनखंड करना आप सब जानते होंगे, कोई बताने वाली बात नहीं है। तो 3 इंटू में x common लिया, x minus 1, फिर माइनस 1 कामन लिया, x minus 1, आप लोग इतना तो कर ही लेते होंगे, ठीक है। F dash x is equal to है 3, x minus 1 लिया, फिर x minus 1 लिया, मतलब हो गया ये f dash x is equal to 3x minus 1 का होल स्क्वायर। और भाई आप ध्यान से देखिएगा, x का मान आप कुछ भी रख लो, माइनस का रखो या प्लस का रखो, x का मान कुछ भी रख लो, मतलब x कोई भी रियल नंबर हो, उन सब के लिए ध्यान से देखिएगा x minus 1 का मान प्लस का होना चाहो या फिर माइनस का हो, लेकिन जब इसका होल स्क्वायर लग गया है तो होल स्क्वायर जब हुआ, इसका मतलब जब इसका वर्ग करेंगे तब तो वो धनात्मक हो ही जाएगा। मतलब माइनस की भी संख्या अगर निकल के आती है, माइनस माइनस 5 आ गया, और जब इसका स्क्वायर करोगे तो प्लस का ही 25 आ जाएगा, क्योंकि माइनस हो या प्लस हो ब्रैकेट के भीतर, लेकिन जब इसका स्क्वायर होगा तो वो प्लस हो जाना है। तो इसका मतलब है x का मान हम कोई भी रियल नंबर रख लें, माइनस का रखें या प्लस का रखें, सब पर इसका मान धनात्मक ही हो जाएगा, क्योंकि होल स्क्वायर हमेशा ही हमेशा धनात्मक होता है, ठीक है। तो हम कह देंगे x belongs to R पर f dash x धनात्मक होगा। कैसा होगा? धनात्मक होगा या पॉजिटिव होगा, लिख देना पॉजिटिव होगा, ठीक है। अगर पॉजिटिव होगा, अतः हम कह सकते हैं अगर ये पॉजिटिव है तो इसका मतलब है x belongs to R, मतलब कोई भी रियल नंबर पर फलन क्या होगा? वर्धमान होगा, फलन वर्धमान होगा, ओके। तो ये फलन वर्धमान होगा, कोई भी रियल नंबर पर हम कर सकते हैं, ये वर्धमान ही होगा, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन अब देखते हैं। देखिए सब क्वेश्चन को जरा ध्यान से सुना करो और जो मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं उसको ध्यान से समझिए। आप अगर इधर उधर दिमाग ले जाएंगे तो फिर आप नहीं समझ पाएंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा जब तक आप पढ़ते हैं, पढ़ाई करते हैं, उस समय आपका दिमाग इधर उधर नहीं होना चाहिए, थोड़ी देर कंसंट्रेट कर लीजिए, क्या मैं बोल रहा हूँ, क्या मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बस, ठीक है। तो चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, 19 नंबर ऑप्शनल क्वेश्चन है। देखिए निम्नलिखित में से किस अंतराल में, सॉरी ऑप्शनल नहीं है, क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से किस अंतराल में y is equal to x square e की पावर माइनस एक्स, ठीक है, वर्धमान है। हमें बताना है कि किस अंतराल पर यह जो फंक्शन है ये वर्धमान है, ये आपको ज्ञात करना। तो चलो करते हैं। यहाँ पर नीचे बहुत सारे अंतराल दिए हैं और किस अंतराल पर यह वर्तमान है हमें चेक करना है, ठीक है। तो चलो सबसे पहले तो इसका अवकलन करिए भाई। अवकलन करेंगे तो क्या हो जाएगा, dy by dx is equal to first second लगेगा भैया, क्या लगेगा, फर्स्ट सेकंड। तो फर्स्ट का करेंगे एक्स स्क्वायर का 2x और सेकंड को ऐसे लिख देंगे माइनस ई की पावर एक्स।
उसके बाद में क्या करेंगे, माइनस प्लस लगाएंगे, सेकंड का करेंगे e की पावर माइनस एक्स का e की पावर x और माइनस लेकिन हो जाएगा क्योंकि माइनस एक्स का दोबारा -1, ठीक है, और एक्स स्क्वायर को ऐसे लिख देना है। तो जरा हम यहाँ पर कॉमन लें तो क्या मिलेगा आपको, क्या मिलेगा कॉमन, यहाँ पर e की पावर माइनस एक्स और x इतना कॉमन मिलेगा, क्या बचेगा, 2 माइनस एक्स मिल जाएगा आपको। क्या मिला, 2 माइनस एक्स आपको मिल जाएगा, इतना बचा आपके पास, ठीक है। तो अब यहां पर जरा ध्यान से देखिए, dy by dx is equal to x फिर 2 माइनस एक्स अपान में e की पावर x को नीचे कर दिया तो e की पावर x plus का हो गया, ठीक है। अब देखिएगा ये किन बिंदुओं पर धनात्मक होगा और किन पर ऋणात्मक होगा। अंतराल 3 4 दिए गए हैं, सब पर हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो अंतराल इधर लिख लेते हैं, इधर f dash x लिख लेते हैं, इसका वैल्यू क्या, f dash x लिखो है, dy by D x, वही बात वही होती है, ठीक है। x into में 2 माइनस एक्स अपान में e की पावर x, और इधर वर्धमान ह्रासमान देखेंगे। अंतराल क्या क्या दिए हैं, तो पहला अंतराल है माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट तक, माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट तक, ठीक है। तो जरा देखिएगा माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट पर इसकी हालत क्या होने वाली है, माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट तक की बात करते हैं। फिर दूसरा एक अंतराल दिया है -2 से 0, -2 से 0, -2 से 0 के बीच की बात करते हैं। फिर आगे एक दिया है 2 से इन्फानाइट तक, 2 से इन्फानाइट तक दिया है। फिर दिया है 0 से 2 पर, 0 से 2 पर, ये ऑप्शन दिए गए हैं। चेक करिए किस पर यह वर्धमान होगा। तो सिंपल सी बात है, हम माइनस इन्फानाइट से प्लस इन्फानाइट के बीच की कोई भी संख्या ले लें तो क्या सब पर यह होगा पॉजिटिव? अगर वर्धमान होना है तो पॉजिटिव होना चाहिए। तो अब यहाँ पर हम ले लें माइनस का, कोई भी माइनस का मान लिया हमने 1 ले लिया, ठीक है। माइनस का अगर हम 1 ले लेंगे तो सिंपल सी बात है भाई, माइनस का 1 ले लेंगे और फिर यहाँ पर माइनस का 1 रखें तो माइनस माइनस प्लस का हो जाएगा 2 1 और 2 और 1 3 हो जाएगा और बटे में e की पावर माइनस 1 हो जाएगा। तो क्या यह वैल्यू ऋणात्मक नहीं आया? क्या ऋणात्मक आया? सिंपल सी बात है, ऋणात्मक आएगा। अगर हम यहाँ पर छोटी कोई वैल्यू ले लें तब धनात्मक भी आ सकता है। इसका मतलब है इस पर तो ये किसी भी प्रकार से वर्धमान नहीं हो सकता, क्योंकि माइनस इन्फिनाइट से प्लस इन्फिनाइट के बीच लाखों करोड़ों संख्याएं होंगी, उन सभी संख्याओं पर तो यह वर्धमान नहीं होगा। किसी पर यह निगेटिव आएगा तो किसी पर पॉजिटिव आएगा, इसका मतलब इस पर तो यह वर्धमान नहीं है, ठीक है, कैंसिल होता है। यहाँ पर जब आते हैं तो यहाँ पर अगर आए तो यहाँ पर इसमें देखते हैं -2 और 0 के बीच की कोई संख्या ले लो। -2 और 0 के बीच की संख्या जैसे हमने ले ली -2 और 0 के बीच की संख्या -1, -1 को रख करके देख लीजिए, एक बार रख करके जरूर देख लेना, ठीक है। तो -1 यहाँ पर रखा और यहाँ पर 2 और -1 रखेंगे प्लस का 1 और अपान में e की पावर -1, क्या हो गया माइनस का 3, 3 एकम 3 बटे e की पावर -1, अर्थात माइनस का 3e। क्या ये निगेटिव नहीं आया? ये निगेटिव आया। और अगर यह निगेटिव आएगा तो इसका मतलब है कि यह ह्रासमान होगा, इस पर वर्धमान नहीं होगा, ठीक है, ये ह्रासमान होने वाला है। तो चलो अब बात करते हैं 2 से इन्फिनाइट तक की। 2 से इन्फिनाइट पर क्या हाल होने वाला है यहीं पर चेक कर लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो 2 से इन्फिनाइट की बात अगर हम करें तो यहाँ पर जरा हम देखें, 2 से इन्फिनाइट के बीच की कोई भी संख्या ले लो, 3 4 5 कुछ भी ले लो, तो तुम 3 ले लेते हैं। तो 3 ले लिया तो 3 यहाँ पर, 2 माइनस 3 यहाँ पर, सॉरी हाँ 2 माइनस 3 यहाँ पर, और अपान में e की पावर 3 यहाँ पर, ओके। तो ये हो गया 3, ये हो गया घट करके -1 बटे में e की पावर 3, मतलब माइनस का 3 और e की पावर 3, ये तो माइनस का आ गया। और जब ये माइनस का आ गया तो इसका मतलब है यहाँ पर भी यह ह्रासमान है, ठीक है, ये अभी ह्रासमान है, यहाँ पर भी अभी वर्धमान नहीं मिला। तो जब यहाँ पर भी वर्धमान नहीं मिला तो अब 0.2 पर चेक करते हैं, 0 से 2 के बीच में, तो 0 से 2 के बीच में कोई भी संख्या ले लो, प्लस की 1 ले लो, ठीक है, 0 और 2 के बीच में कोई भी संख्या ले लो 1, और 1 यहाँ पर रख करके देखो तो 1 रखा इंटू में 2 माइनस 1 रखा, अपान में e की पावर 1 रखा, तो ये बन गया 1 और ये बन गया 1 अपान में e, अर्थात 1 बटे e, और ये आया पॉजिटिव प्लस का, और ये प्लस का आया तो इसका मतलब यहीं पर यह क्या होगा, वर्धमान होगा। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा सही हो जाएगा, डी वाला सही हो जाएगा। किस पर यह वर्धमान है पूछा गया था, किस अंतराल पर यह वर्धमान है, तो हमें पता चला 0 से 2 पर यह वर्धमान है, इस पर ह्रासमान है, इस पर ह्रासमान है, और इस पर ना तो वर्धमान है ना ही ह्रासमान है, क्योंकि कुछ बिंदुओं पर यह ह्रासमान रहेगा, कुछ बिंदुओं पर यह वर्धमान रहेगा, ठीक है। तो ये आपको मेरे ख्याल से समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया है तो बहुत ही अच्छी बात है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा, और आप लोग बस ऐसे सपोर्ट करते रहिए, अच्छे से सपोर्ट करिएगा। आप लोगों का फिजिक्स में सपोर्ट बहुत ही मिला, बस आप लोगों का ऐसा ही सपोर्ट अगर मिलता रहा तो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आता रहूँगा, आप लोगों को ऐसे ही पढ़ाता रहूँगा। तो आज के क्लास में बस इतना ही रखते हैं। ऐसे ही पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और पढ़ाई करते रहिए अच्छे से, ठीक है। तो फिर मिलेंगे अगली क्लास में अगली एक्सरसाइज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।